कॉंग्रेज GDS की सरकारों ने सबसे बड़ा दोखा हमारे गावों के साथ किया है हमारे किसानों के साथ किया है कॉंग्रेज के प्रधान मंत्री ने कहा था कि दिल्ली से एक रूपिया बेजा जाता है तो उस में से 85 पैसे, एक रुपिय में से 85 पैसे बिच में ही कोई खा जाता है ये कौन सा पंजा था जो 85 पैसे लूट लेता था कौंग्रेस, जेडी एस की सरकारों ने सबसे बड़ा दोखा हमारे गावों के साथ किया है हमारे किसानों के साथ किया है करना तका के महनत करने वाले किसानों के साथ दोखा किया गया है आजादी के बाद से ही कॉंग्रेस ने जिस तरह की लूट मचाई उसने गाउं तक विकास का लाप पहुँचने ही नहीं दिया कॉंग्रेस के पुर्व प्रधान मंत्री ने खुद कहा था कॉंग्रेस के प्रधान मंत्री की बात बताता हूं मेरी बात नहीं बता रहा हूं आप याद रखोगे याद रखोगे कॉंग्रेस के प्रधान मंत्री ने कहा था कि दिल्ली से एक रुपिया बेजा जाता है तो उस में से 85 पैसे, एक रुपिय में से 85 पैसे बिच में ही कोई खा जाता है, सिरफ 15 पैसा लोगों के पाथ पहुंता है, उस समय तो पंचायत से पार्लामेंट तक सिरफ और जलब कॉंग्रेस का ही राज था, और उस समय कॉंग्रेस के प्रधान मंत्री ने सारवजनी ग्रुप से कहा था, के एक रुपिया भेचते हैं, 15 पैसा पहुंचता है, 85 पैसा चोरी हो जाता है, ये कौन सा पंजा था, जो 85 पैसे लूट लेता था, कॉंग्रेस ने खोद अपनी पहचान 85 पर्सन कमिशन खाने वाली सरकार की बनाई है, इतना पैसा हड़प लेने के बाद, गाव और गरीब का विकास असंभव है, यही कारण है कि 2014 तक देश की आधी से अधिक आबादी, मूल सुभिदाओं से बंचित,